यार आज ना मेरे पास क्रिकेट की चार बहुत ही बड़ी वाली अपडेट है। मतलब यार इस वर्ल्ड कप में जो कुछ भी घटा था डेफिनेटली आप लोगों के मन में बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे जो अभी के लिए अनआंसर्ड है, लेकिन इस वीडियो में ना आपको शायद कुछ कुछ क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे, तो आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखनी है। लेकिन सबसे पहले इस पिक को देखो यार, पैट कमिंस जो भाई ऑस्ट्रेलिया की तरफ से वर्ल्ड कप विनिंग कैप्टन है, वो अपने घर में गया, एयरपोर्ट में गया, भाई वहां पर को कोई क्राउड थी नहीं यार, बड़ा बुरा लगा यार सही में। मतलब वर्ल्ड कप विनिंग कैप्टन है, थोड़ा क्राउड तो डिजर्व करता ही था यार, इससे ज्यादा तो उर्फी जावेद जब यार एयरपोर्ट में चले जाती है उसे देखने के लिए लोग आ जाते हैं वहां पर को। तो इससे आपको क्या पता चलता है, एक चीज पता चलता है कि भारत को छोड़ के ना बाकी जितनी भी कंट्रीज हैं वहां पर को क्रिकेट उतना ज्यादा पॉपुलर नहीं है। पता है ऑस्ट्रेलिया को हम लोग, हम इंडियंस इतनी बड़ी टीम रिगार्ड करते हैं, लेकिन उनकी जो जनता है वो मतलब यार उनको शायद उतना ज्यादा अप्रिसिएशन नहीं दिखाती है। लेकिन फिलहाल हम लोग यार अपनी न्यूज की तरफ प्रस्थान करते हैं, जहां पर जो सबसे पहली न्यूज है ना वो है hardik pandya के बारे में। आप लोग अपने लेफ्ट में देख सकते हो, hardik pandya अब डायरेक्ट ipl 2023 में आने वाला है भाई। अब आप लोगों को पता ही है वर्ल्ड कप में ये बंदा अगर हमारी टीम में होता ना तो भैया हम फाइनल डेफिनेटली जीतने वाले थे, लेकिन इस बंदे को ना एक अनफॉर्चुनेट इंजरी हो गई, इस बंदे का जो एंकल था वो मुड़ गया था, तब से ही बंदा बाहर ही चल रहा था। रिपोर्ट्स आने में लगी हुई थी कि यार इस सीरीज में वापस आएगा, कभी कोई कह रहा था अफगानिस्तान वाले में आएगा, कभी साउथ अफ्रीका वाले में आएगा, लेकिन अब डायरेक्ट न्यूज क्या आ रही है बताइए, ये जो बंदा है वो डायरेक्ट मतलब यार ipl में आने वाला है। ये मतलब यार बहुत ही ज्यादा दुखद वाली न्यूज है पता है, क्योंकि ये बंदे में ना बहुत ही ज्यादा पोटेंशियल है। हम इस बंदे को इतना हाई रिगार्ड करते हैं ना ऑलराउंडर वाली कैटेगरी में, शायद इसके आसपास मतलब यार कोई भी नहीं आता है इस टाइम पे को। तो उस हिसाब से देखोगे ना तो ये जो न्यूज है बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंटिंग है, क्योंकि यार आप लोग भी डेफिनेटली चाहते होगे ये जो बंदा है सारे के सारे सीरीज के लिए, लेकिन इस बंदे का मतलब करियर की हाईलाइट ये रही है, तीन सीरीज खेलता है उसके बाद इंजर्ड हो जाता है, तीन सीरीज खेलता है उसके बाद इंजर्ड हो जाता है। अब आप ही लोग एक बात बताओ यार, ऐसे प्लेयर को क्या आपको कैप्टनसी के लिए कंसिडर करना चाहिए? ठीक है मैं मानता हूं बहुत ही ज्यादा कमाल का कैप्टन बनेगा, लेकिन क्या आप अपनी टीम में फ्रीक्वेंटली इंजर्ड होने वाला कैप्टन चाहते हो? डेफिनेटली नहीं। तो यार मुझे लगता है ना hardik pandya का रिप्लेसमेंट आपको ढूंढना ही पड़ेगा, आपको मतलब यार इसके जैसे ऑलराउंडर्स की खोज करनी पड़ेगी। ऑलराउंडर तो इस टाइम पे को यार हमारी सबसे बड़ी नेसेसिटी बने हुए हैं, तो मुझे लग रहा है भाई हमारे जितने भी मतलब यार डोमेस्टिक में ऑलराउंडर्स हैं या फिर ipl में जिन्होंने भी मतलब यार बहुत ही ज्यादा कमाल का प्रदर्शन किया है, उनकी तरफ आपको नजर मारनी होगी। कुछ मतलब यार ऑलराउंडर जो इस बंदे का मतलब यार अल्टरनेटिव हो सकते हैं उनकी तरफ मैं बात करने वाला हूं। ऑब्वियसली इस बंदे के बराबर तो यार कोई भी नहीं है फिलहाल के लिए, लेकिन मे बी इन फ्यूचर उनमें पोटेंशियल तो दिखता है यार कि वो लोग बन सकते हैं करके। अब उसमें सबसे पहला नाम यार आता है शिवम दुबे का। देखो शिवम दुबे मुझे यार एज अ बैटर बड़ा पसंद आता है, लेकिन बॉलिंग में मुझे लगता है कि यार ये इतना कुछ खास नहीं है, मतलब लगता है ठीक है हाथ घुमा लेगा, लेकिन यार हार्दिक के लेवल का तो बिल्कुल भी नहीं है बंदा। तो let's see मतलब यार कैसा करता है, मैं होप करता हूं शिवम दुबे अपनी बॉलिंग को भी सुधारे। लेकिन जो दूसरा बंदा है उसका नाम है वेंकटेश अय्यर। अब इस बंदे को भी ना मैं बहुत हाई रिगार्ड करता हूं, because batting ये बंदा पिछले वाले ipl में बहुत ज्यादा कमाल की करके गया था। तो अगर ये बंदा हाथ घुमा लेता है ना, इसके पास भी मतलब यार एक एडवांटेज होगा। एक जमाना याद है आपको जब मतलब यार ये भी कहा जा रहा था वेंकटेश अय्यर मतलब hardik pandya को रिप्लेस कर देगा करके, लेकिन जैसे ही मतलब यार हार्दिक इंजरी से वापस आया उसका सिग्निफिकेंट अपराइज हुआ और उसी के साथ यार वेंकटेश अय्यर सीधे नीचे चले गया। लेकिन इस बंदे में है भाई पोटेंशियल, लेकिन यार ipl में इस बंदे ने बॉलिंग कराई नहीं थी, तो मुझे पता नहीं है ये बंदा मतलब यार बॉलिंग कराना चाहता है नहीं कराना चाहता है, because मतलब जितनी न्यूज मैंने सुनी थी ये बंदा काइंड ऑफ इंजर्ड ही रहता है, तो ऐसा वाला सीन है इस बंदे का भी। तीसरा बंदा जो इसके शूज को फिलअप कर सकता है ना उसका नाम है हर्षित राणा।
अब वो मतलब यार बॉलिंग ऑलराउंडर वाली कैटेगरी में आएगा, ना कि बैटर वाली। मतलब वो बंदा पहले बॉलर है, उसके बाद जाके बैटिंग करता है। तो मुझे लग रहा है वो जो बंदा है ना नंबर आठ वाली पोजीशन के लिए एक अच्छा ऑलराउंडर हो सकता है। तो वो अभी यंगस्टर है, उस पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए, इन्वेस्ट करो इस पे, KKR का बंदा है तो मेरे ख्याल से यार ये भी एक अच्छा बंदा हो सकता है। चौथा बंदा जो मेरी नजर में और शायद मुझे लगता है जो hardik pandya के इस टाइम पे को मतलब यार लेवल पे आ सकता है, उसका नाम है राजवर्धन हेंगरेकर। भाई सीएसके का ये बंदा, आई थिंक इस बंदे में पोटेंशियल है, इस बंदे पे हैवीली इन्वेस्ट करो यार। मैं सही में इस बंदे को एक बड़ा ऑलराउंडर बनते हुए देखना चाह रहा हूं, बिकॉज यार सीएसके में मैंने इस बंदे को जितना भी देखा है मैं डेफिनेटली इंप्रेस हुआ था यार इस बंदे से। अब जो पांचवा ऑलराउंडर मैंने चुना है उसका नाम है विजय शंकर। अब यार इस बंदे का सीन ऐसा है ना, ये बंदा बदनाम हो चुका है बहुत गंदा। 2019 में जो मतलब यार अंबाती रायडू के बदले इस बंदे को लाया गया था ना, वो मेरे ख्याल से इसके फेवर में बिल्कुल भी नहीं गया। अब ये बंदा जितना भी अच्छा प्रदर्शन करता है मेरे ख्याल से उसके बाद भी ये बंदा बीसीसीआई की नजरों में नहीं आता, और उसका रीजन आपको पता ही है, बिकॉज एक बार ऐसी घटना हो जाती है ना तो किसी भी प्लेयर के लिए यार बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ये पांच पोटेंशियल ऑलराउंडर मुझे दिख रहे हैं जो मतलब यार hardik pandya का एक तरह से अल्टरनेटिव हो सकते हैं। मतलब यार hardik pandya जैसे होंगे ये तो मैं बिल्कुल भी नहीं कहने वाला हूं, लेकिन मे बी भाई क्या पता कोई बन जाए इनमें से। लेट्स सी, अगर आपकी नजरों में भी कोई है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। लेकिन फिलहाल हम लोग अपनी दूसरी अपडेट की तरफ बढ़ते हैं जो कि ऑब्वियसली यार ajinkya rahane के बारे में। आपको पता ही है यार ये बंदा सिर्फ टेस्ट के लिए कंसिडर किया जाता है, ओडीआई और टी ट्वेंटी में इसका बिल्कुल भी सीन नहीं है। लेकिन अब जो मतलब यार रिसेंट रूमर है ना उसके अकॉर्डिंग ajinkya rahane साउथ अफ्रीका के खिलाफ मतलब यार जो टेस्ट सीरीज होने वाली है शायद वहां के लिए मतलब यार कंसिडर नहीं होने वाला है। रीजन सिंपल है, अगर हम लोग यार वर्ल्ड कप जीत जाते तो क्या पता मतलब यार इनके साथ कंसिडर किया जाता। लेकिन जिस चेंज की मैं बात कर रहा था ना, शायद बीसीसीआई वालों को भी पता है कि यार अब टाइम आ चुका है, अब यहां पर कोई ट्रांजिशन होने की जरूरत है। तो ये लोग ना मतलब यंगस्टर्स को बहुत ज्यादा मौके देना चाहते हैं, इसी की वजह से ajinkya rahane का जो नाम है वो इस टाइम पे को सामने आ रहा है। अभी के लिए मतलब यार ये खाली रूमर है, मे भी मतलब यार वापस आ भी सकता है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन फिलहाल के लिए kl rahul को यहां पर को कंसिडर किया जा रहा है एक बार फिर टेस्ट के लिए। आपको पता है टेस्ट में वो बंदा मतलब काइंड ऑफ बाहर हो चुका था, बाहर क्या यार इंजरी हो गई थी उसकी वजह से, लेकिन फिर भी यार फॉर्म उसकी कुछ खास नहीं थी। तो बात तो यही चल रही थी कि यार वो बंदा बाहर हो जाएगा करके। तो रिसेंट रूमर यही है कि यार ajinkya rahane को बाहर करके kl rahul को वापस टेस्ट टीम में लाने का प्लान है। उस बंदे को बैकअप विकेट कीपर के रूप में ये लोग देख रहे हैं। अब ajinkya rahane बाहर होगा तो मैं ये मतलब यार बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि kl rahul उसके बदले खेलने वाला है, क्योंकि मुझे पता है कि भैया श्रेयस अय्यर अपनी जगह वापस बनाने वाला है टेस्ट टीम में। लेकिन kl rahul को as a backup wicket keeper के रूप में लाया जा रहा है, इसका मतलब यह है कि वो ऋषभ पंत का शायद बैकअप होगा। अब टेस्ट में तो ये बंदा यार ओपनिंग ही करता था, तो यार मेरे ख्याल से अब इस बंदे को मिडिल ऑर्डर में शिफ्ट होना होगा। लेकिन देखते हैं मतलब यार आगे क्या सिनारियो होता है। लेकिन फिलहाल न्यूज यही है ajinkya rahane का टेस्ट फ्यूचर है ना थोड़ा सा मतलब यार ब्लीक लगने लग गया है भाई। अब जो तीसरी अपडेट है वो ऑब्वियसली यार हमारे कैप्टन rohit sharma के बारे में। अब यार देखो सही बात बता रहा हूं, इनका व्हाइट बॉल का जो फ्यूचर है ना उस पर अब मतलब यार क्वेश्चन मार्क आना स्टार्ट हो गया है। इन्होंने ना बीसीसीआई को खुद ही कह दिया है, पता है कि अगर आप लोग मुझे टी ट्वेंटी के लिए कंसिडर नहीं करना चाहते हो I am fine with it, मतलब यार अगर नहीं लेना चाहते हो तो चलेगा भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन आपको क्या लगता है भाई, क्या इनको मतलब यार टी ट्वेंटी के लिए कंसिडर करना चाहिए? मैं तो कहूंगा यार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक खिला लो भाई, फॉर्म है इनके साथ, अगले साल ही तो यार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने वाला है 2024 का। और जिस तरह की उनकी फॉर्म है, जिस तरह के मतलब यार ओडीआई वर्ल्ड कप में उन्होंने स्टार्ट दिए थे वेस्ट इंडीज की स्लो पिचेस में डेफिनेटली यार वो बहुत ज्यादा काम आने वाली है। तो एक साल का मतलब यार मेरे ख्याल से टी में उनको रन दिया जा सकता है, लेकिन इट्स अप टू बीसीसीआई यार, वो लोग पता नहीं क्या देखना चाहते हैं। लेट्स होप यार rohit sharma अभी भी टी में खेलते रहे, बिकॉज क्वाइट फ्रेंकली मैं यार मतलब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक उन्हें देखना चाहता हूं, ज्यादा टाइम बचा नहीं है बताओ उस चीज में। तो ये मतलब यार उनका टी ट्वेंटी फ्यूचर है, लेकिन भाई जो उनका ओडीआई फ्यूचर है ना उस पर भी बात आने लग गई है। बताए बीसीसीआई अजीत अगरकर और rohit sharma के साथ डिस्कस करने वाले हैं कि आगे चल के भाई ओडीआई में क्या सिनारियो रहने वाला है, क्या rohit sharma odi की कैप्टनसी को कंटिन्यू करेंगे या फिर उनका जो काम है अब दूसरे प्लेयर्स को ग्रूम करना है, इसके बारे में ना डिस्कशन जल्द ही होने वाला है। तो यार जो फ्यूचर प्लान है 2027 के जो प्लान है उसके लिए मतलब यार ये शायद मीटिंग होने वाली है। लेट्स सी मतलब उस मीटिंग से क्या निकल के आता है। लेकिन मतलब यार रूमर यही है कि rohit sharma की मतलब जो व्हाइट बॉल की कैप्टनसी है उसमें एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग चुका है। और जितना भी मैं सुन रहा हूं ना वहां पर कोई यही बात निकल के आ रही है कि जो नेक्स्ट कैप्टन होने वाला है ना उसको ग्रूम करने का रोल rohit sharma का होने वाला है। लेट्स सी मतलब यार क्या होता है। लेकिन सही बताऊं rohit sharma को चैंपियंस ट्रॉफी तक तो करनी ही चाहिए यार, मतलब वर्ल्ड कप में अच्छी तो की थी, एक मैच के बेसिस पे कहना सही नहीं होगा कि यार rohit sharma ने बहुत गंदी कैप्टनसी की थी। आई थिंक इस वर्ल्ड कप में बहुत ज्यादा कमाल की थी, तो यार एक एक्सटेंशन और दे सकते हैं। लेकिन वही बात है ना यार 2027 की वर्ल्ड कप की टीम की तरफ देख रहे हैं बीसीसीआई, वो लोग चाहते हैं अभी से मतलब यार प्रिपरेशन करनी स्टार्ट कर दें, तो वो लोग ग्रूम करना चाहते हैं। तो लेट्स सी मतलब यार क्या ट्रांजिशन होता है नहीं होता है, मेरे ख्याल से यार हो जाएगा शायद, फिर भी देखते हैं। अभी तो ये सब खाली मतलब यार रूमर ही है। अब जो चौथी अपडेट है वो है gautam gambhir के बारे में। भाई gautam gambhir ने लखनऊ सुपर जायंट्स को छोड़ दिया है भाई, अब वो बन चुके हैं KKR के मेंटोर। तो फाइनली मतलब यार after six years Gautam Gambhir is back in KKR baby. क्या बात है यार, 2012 और 2014 में इन्होंने KKR को ipl जिताया था। लेट्स सी मतलब यार इनकी मेंटरशिप में KKR इस बार का टाइटल उठाती है नहीं उठाती है। लेकिन सही बताऊं आई एम एक्साइटेड यार, श्रेयस अय्यर अच्छी फॉर्म में है, वो बंदा भी मतलब यार KKR में वापस आ चुका है। चंद्रकांत पंडित भी मतलब यार उनके कोच हैं, उनकी कोचिंग में क्या मतलब यार KKR इस बार का टाइटल उठाएगी, देखने वाली बात है। लेकिन यार मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं gautam gambhir के लिए। लेट्स होप KKR का जो इस बार का परफॉर्मेंस है उसमें बहुत ज्यादा सुधार हो, बिकॉज लास्ट ईयर तो यार इन लोगों ने शार्दुल ठाकुर और लोकी फर्ग्यूसन को जो 10-10 करोड़ में खिलाया था ना भाई, मुझे तो वो बहुत ही ज्यादा बेकार वाला डिसीजन लगा था। तो लेट्स सी, लेकिन यार न्यूज यही है कि KKR में एक बार फिर से वापस ही कर चुके हैं gautam gambhir सर। तो यार आज की जो अपडेट्स है ना वो बस इतनी है, होप आपको पसंद आई होगी भाई।